नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे यूपीटेट admit card 2021 लेटेस्ट अपडेट। तो दोस्तों आपको हम बता दें, यूपीटेट की वेबसाइट ठीक हो चुकी है। अब आप लोग यूपीटेट 28 नवंबर admit card मात्र दो सेकंड में डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, admit card download करने का पूरा प्रोसेस हम आपको आज इस वीडियो में लाइव दिखाएंगे। जैसा जैसा दोस्तों हम करेंगे, अगर आपने वैसा वैसा बिल्कुल नियम का पालन किया तो डेफिनेटली आपका admit card दो सेकंड में भी डाउनलोड करना आप सीख जाएंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। एक बात और, डीएलएड और b.ed छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी। जी हाँ दोस्तों, बच्चे काफी ज्यादा परेशान हो गए थे admit card को लेकर, लेकिन भैया पीएनपी ने एक बड़ा कमाल करके दिखाया और वेबसाइट ठीक कर दी। तो आपको दोस्तों बता दें, हमने कमेंट बॉक्स में दोस्तों डायरेक्ट लिंक दे रखा है, जहां से आप लोग अपना admit card download कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स या डिस्क्रिप्शन कहीं से भी आप देख सकते हैं, लेकिन फिलहाल आपको पूरा प्रोसेस आपको बताएंगे। एक बात और, आपको दोस्तों हम इस वीडियो में अपना मोबाइल नंबर भी देंगे। अगर आपसे अपना admit card download नहीं होता तो आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन या कंप्यूटर में गूगल ओपन कर लेना है और देखिए सर्च क्या करना है, D E L E D R E S U L T dot C O M, D El Ed result dot com. जैसे ही दोस्तों आप सर्च करेंगे, यहाँ पर आपको वेबसाइट दिख रही है DElEd result 2021। आपको सिंपल सा इसको ओपन करना है। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं यूपी टेट 2021 admit card और ctet 2021 admit card. फिलहाल हमें यूपी टेट का admit card download करना है, तो सिंपल सा हम क्लिक here पर क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यूपी टेट का syllabus या कुछ और भी देखना चाहते हैं आप सब कुछ देख सकते हैं। फिलहाल हमें admit card download करना है, तो क्लिक here पर हम क्लिक कर दे रहे हैं। बिल्कुल दोस्तों हम लाइव admit card आपके सामने डाउनलोड कर रहे हैं, ठीक है। सेम स्टेप अगर आप भी फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपका admit card जल्द से जल्द डाउनलोड हो जाएगा। तो उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं UPTET admit card download करने का दो लिंक दिया गया, सर्वर वन सर्वर टू। फिलहाल दोस्तों और उसके बाद क्या आपको इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने हैं, यहाँ पर सब कुछ दिया गया है। फिलहाल हमें admit card download करना है ना, सिंपल था दोस्तों हम क्लिक here पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों आपके सामने देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है, ये वाला हटाते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर, और आपको दोस्तों one time password used for final registration print out. देखिए बच्चे गलती यहीं पर कर रहे हैं वन टाइम पासवर्ड में। एक बात और आपको पहले बता दें, अगर आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भी भूल गए हैं या दोस्तों आप अपना पासवर्ड भूल गए तो क्या करना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख रहा है ना रिसेंट और फॉरगेट वन टाइम पासवर्ड या रजिस्ट्रेशन नंबर, इस पर सिंपल सा क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पर अपना नाम डालना है, माता जी का नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ दोस्तों क्या है, और उसके बाद आपने जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे, ईमेल आईडी दोस्तों आपको यहाँ पर डालना है और कैप्चा फिल करेंगे तो सिंपल सी बात है, आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर दोस्तों वो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड सेंड कर दिया जाएगा। फिलहाल ईमेल आईडी को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यूपीटेट का admit card download करना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करेंगे, ठीक है। बिल्कुल हम आपको लाइव दिखा रहे हैं, नहीं तो आपको कोई कंफ्यूजन हो। चलिए रजिस्ट्रेशन नंबर हम डाल रहे हैं, जैसे ठीक है, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर हो उसको आप फिल करेंगे। और आपको बता दें भैया वेबसाइट बिल्कुल अच्छी चल रही है इस समय, और यूपी टेट या पीएनपी कहें तो भैया एक बड़ा सुधार किया है। उसके बाद देखिए हम यहाँ पर अपना पासवर्ड फिल करेंगे। पासवर्ड फिल करने में हजारों बच्चे गलती कर रहे हैं, इसी वजह से काफी बच्चों का मतलब admit card download नहीं हो रहा, मतलब वो सब कुछ सही करते हैं, पासवर्ड गलत फिल कर देते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आपको दोस्तों हमने सब कुछ समझा भी दिया है। यहाँ हमने पासवर्ड डाल दिया। अब कैप्चा दोस्तों ये यहाँ पर दिख रहा है ना, पहले स्मॉल एस है, फिर कैपिटल आर, फिर कैपिटल एल, फिर स्मॉल are है, फिर कैपिटल एल है, आई है। ये देखिए दोस्तों ग्रीन में दिखा था ना। उसके बाद हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे लॉगिन पर क्लिक करते दोस्तों देखिए हमारा भैया सब कुछ लॉगिन हो जाता है। अगर हम चाहे तो अपना प्रिंट आउट निकाल सकते हैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म का। देखिए पहले आप ऊपर देखिए यहाँ पर लिखा है एग्जाम लेवल, यहाँ प्राइमरी लिखा है ना, तो प्राइमरी का admit card download करने के लिए यहाँ पर सिंपल सा प्रिंट admit card पर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों हमने क्लिक किया, यहाँ पर देखिए हमारा admit card download हो गया। तो ये दोस्तों हमारा रहा प्राइमरी का admit card. यहाँ पर दोस्तों परीक्षा का केंद्र, जिले का नाम दोस्तों दिया गया है, डेट एंड टाइमिंग, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर हमें मान लेते हैं कि अपर प्राइमरी का admit card download करना है तो प्रिंट admit card पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों देखिए ये भी download हो गया, तो ये आप देख सकते हैं। देखिए अच्छी बात क्या है ना यूपी टेट की इस बार भैया पीएनपी ने एक अच्छा काम किया है कि आपका admit card सीधे पीडीएफ में download करवा दे रहे हैं। नहीं तो अधिकतर बच्चे क्या करते थे, इसका स्क्रीनशॉट ले लेते थे, बाद में वो बच्चे परेशान होते थे। अच्छी क्वालिटी में दोस्तों आपका admit card download हो जा रहा है। और देखिए आपको गारंटी लेते हैं कि अगर आप तरीका सीख गए तो मात्र दो सेकेंड में अपना admit card download कर लेंगे। ठीक है, दो सेकेंड में। कैसे दोस्तों होगा फिर से हम आपको दिखा देते हैं करके। देखिए गलती आपसे कहाँ होती है हम आपको ये भी बताते हैं। दो सेकेंड वाला दोस्तों प्रोसेस आपको कैसे अपनाना है और क्या करना पड़ेगा। देखिए काफी बच्चे होते हैं ना जो अपना भैया रजिस्ट्रेशन नंबर जैसे अपने लैपटॉप में अगर आपने सेव करके रखा है, ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपका पता है क्या शो करेगा। चलिए रजिस्ट्रेशन नंबर हमें फिल से फिल करके आपको जैसे दिखाना पड़ेगा। होता क्या है कि अधिकांश बच्चे वो होते हैं जो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और वन टाइम पासवर्ड पहले से यहाँ सेव रखेंगे, ठीक है, सिर्फ कैप्चा वैल्यू उनको फिल करते ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे ताकि उनका मतलब दो सेकंड में download हो जाए। तो दोस्तों देखिए कैसे करना है। जैसे आपका अगर रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड पहले से फिल होगा तो सिंपल सी बात है दोस्तों, आपको सिर्फ अपनी कैप्चा वैल्यू यहाँ पर फिल करनी पड़ेगी, ठीक है, उसमें ज़्यादा आपको समय नहीं लगेगा, ठीक है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना समय लगा होगा, मतलब जो भी आपका समय लगेगा सिर्फ कैप्चा वैल्यू फिल करने में लगेगा। तो दोस्तों आपका दो सेकंड में भी admit card download हो सकता है। मतलब ये पेज खुलने में एक से दो सेकंड का वही समय लगेगा और उसके बाद यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो तुरंत का तुरंत दोस्तों ये download हो जाएगा, मतलब एक सेकंड का भी समय नहीं लगेगा। तो तरीका अपनाइए, वेबसाइट ठीक हो गई है। अगर देखिए आपका पासवर्ड गलत दिखा रहा है तो आपको क्या करना है फिर से आपको बता देते हैं।
सिंपल से अगर आपका पासवर्ड या कोई दिक्कत आ रही है तो रिसेंट और फॉरगेट में आप क्लिक करेंगे। आपको अपना नाम यहाँ पर डालना है, माता जी का नाम, date of birth, mobile number, ठीक है, उसके बाद ईमेल आईडी, कैप्चा वैल्यू, बस रिसेंड करेंगे। जो भी दोस्तों पासवर्ड आएगा वो वाला पासवर्ड अप्लाई करेंगे। उसके बाद आपको नया पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए ऑल द बेस्ट. अगर कोई दिक्कत है तो आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करिए, हम अभी आपको तुरंत admit card download करके देंगे। फिर मिलते हैं, stay connected, have a nice day. तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप लोग अपना admit card download करने का तरीका सीख गए होंगे। चलिए मान लेते हैं अगर आपसे admit card download नहीं हो रहा है तो आप क्या, आपको क्या करना है, आप लोग हमें सिंपल सा दोस्तों व्हाट्सएप पर मैसेज करिए। व्हाट्सएप नंबर दोस्तों हमारा क्या है, eight seven three eight zero seven nine two one six, ठीक है, सत्तासी अड़तीस जीरो सात बानवे सोलह, ये दोस्तों हमारा व्हाट्सएप का नंबर है, ठीक है। फिर से जरा ध्यान रखिएगा, सत्तासी अड़तीस जीरो सात बानवे सोलह। आप लोग हमें इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज करेंगे। देखिए दोस्तों आपको बता दें इस पर भैया कॉल नहीं लगेगी, तो आप लोग सिर्फ हमें मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। इस बात का जरा ध्यान रखिएगा। तो ऑल द बेस्ट आप सभी छात्रों को। वैसे उम्मीद करेंगे कि आप अपना admit card download कर लेंगे, नहीं कर पाते तो मैसेज करिएगा, हम आपको तरीका बताएंगे, ठीक है। फिर मिलते हैं, stay connected, have a nice day.